जय हिंद। आज चौदह फरवरी है, घबराइए नहीं, मैं वैलेंटाइन डे की बात नहीं कर रहा हूँ। मैं ये बता रहा था कि आज के दिन कम से कम पचहत्तर से अस्सी कंपनियों के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट और डिविडेंड सामने आए हैं। हालांकि सब पर वीडियो बनाना संभव नहीं है, लेकिन जो आपके लिए ज़रूरी है मैं उस पर वीडियो लेकर आ रहा हूँ। अब तक तीन वीडियो डाल चुका हूँ और यह आज चौथा वीडियो है और संभवतः आज रात का यह आखिरी वीडियो है। अब कल सुबह मुलाकात होगी। बहरहाल इस वीडियो में हम लोग pan india कंपनी के बारे में बात करेंगे। इस कंपनी के भी क्वार्टर थ्री के रिजल्ट सामने आ गए हैं और रिजल्ट काफ़ी शानदार आए हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो पर आते हैं और काम की बात शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है, वो आज यानी चौदह फरवरी को हुई है और इसी मीटिंग में कंपनी ने अपने क्वार्टर थ्री के रिजल्ट जारी किए हैं, जिसके बारे में अब हम लोग बात करेंगे। लेकिन उसके पहले मैं थोड़ी सी आपको जानकारी दे दूँ कि इस कंपनी का मार्केट कैप है एक सौ तैंतीस करोड़ रुपये, यानी कि कंपनी एक पेनी स्टॉक है जैसा कि आप लोग जानते हैं, और शेयर प्राइस है छः रुपया बीस पैसा, अभी डाउन ट्रेंड में है, अर्थात अच्छी खासी करेक्शन इस कंपनी में हुआ है और अभी मार्केट भी डाउन जा रहा है तो शेयर प्राइस हल्का डाउन जा रहा है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि लॉन्ग टर्म में कंपनी सस्टेनेबल है, जिसके बारे में मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बनाकर डाला हुआ है। अगर आप देखना चाहें तो प्ले लिस्ट में आप जब जाएंगे तो उसमें स्टॉक एनालिसिस करके एक फोल्डर होगा, उसमें pan india के बारे में संपूर्ण डिटेल आपको मिल जाएगा। अब आइए पहले हम लोग क्वार्टर थ्री की जो नतीजा है उस पर बात करते हैं। क्वार्टर थ्री में pan india के रेवेन्यू सारे फिगर्स लाख में है, तो क्वार्टर थ्री में pan india के रेवेन्यू देखेंगे पॉइंट नाइन सात लाख रुपए का हुआ है। इसको कह सकते हैं कि संतानवे हज़ार का रेवेन्यू कंपनी को इस क्वार्टर में प्राप्त हुआ है। पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे तो पॉइंट चार जीरो लाख का था, अर्थात चालीस हज़ार का पिछले क्वार्टर में रेवेन्यू प्राप्त हुआ था। और साल भर पहले सेम क्वार्टर में आप देखेंगे तो कुछ रेवेन्यू प्राप्त नहीं हुआ था, इसलिए यहाँ डॉट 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 है। अब आप देखेंगे तो अगर क्वार्टरली स्तर पर बात करें तो रेवेन्यू बढ़ा है, भले हज़ार में ही हुआ। अब पेनी स्टॉक है तो देखिए लाख करोड़ में, लाख में हो सकता था लेकिन करोड़ में नहीं होगा, तो इस बार हज़ार में हुआ है, कभी कभी लाख के आसपास ही है, तो अच्छा है। अगर एक्सपेंडिचर की बात करें तो क्वार्टर थ्री में pan india ने तीन लाख अठारह हज़ार रुपये अपने बिजनेस पर खर्च किए हैं। पिछले क्वार्टर में आप देखेंगे तो आठ लाख नब्बे हज़ार रुपये खर्च किए थे और अगर साल भर पहले देखेंगे तो पाँच लाख बीस हज़ार रुपये कंपनी ने अपने बिजनेस पर और अलग अलग कार्यों पर खर्च किए थे। यानी कि इसके जो खर्चे हैं सालाना स्तर पर भी कम हुए हैं और क्वार्टरली स्तर पर भी कम हुए हैं। अच्छी बात यह है कि कंपनी अपने खर्चे को कम कर रही है, लेकिन फिर भी जितना इसका आमदनी हुआ है उससे अधिक खर्चा की है इस बार भी, इसलिए कंपनी को इस बार लॉस हुआ है, प्रॉफिट नहीं हुआ है। देखेंगे आप डाटा माइनस में है। बात करें पी ए टी अर्थात प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, जो टैक्स देने के बाद कंपनी के पास बचता है उसको मुनाफा कहते हैं, ये पी ए टी को। लेकिन इस बार लॉस हुआ है तो इसको एल ए टी कहेंगे, लॉस आफ्टर टैक्स। यह देखिए यह हुआ है दो लाख इक्कीस हज़ार का लॉस हुआ है क्वार्टर थ्री में। पिछले क्वार्टर में यह आठ लाख छप्पन हज़ार का था, यानी कि लॉस था। और साल भर पहले जब आप सेम क्वार्टर में देखेंगे तो पाँच लाख बीस हज़ार का लॉस हुआ था कंपनी को। अच्छी बात यह है कि सालाना स्तर पर भी और क्वार्टरली स्तर पर भी कंपनी के लॉसेज कम हो रहे हैं। भले मुनाफा नहीं हुआ है लेकिन लॉस जो कंपनी का हुआ है उसमें भी कम हुआ है और लॉस धीरे धीरे कंपनी कम करते जा रही है।
बात करें अर्निंग पर शेयर की, तो अर्निंग पर शेयर कुछ खास नहीं हुआ, जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन है, जो कि पिछले क्वार्टर में जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर था और साल भर पहले सेम क्वार्टर में भी जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर ही था, यानी कि अर्निंग पर शेयर में भी थोड़ा सा गिरावट आया है। अब अगर ओवरऑल बात करें आगे इस कंपनी में क्या हो सकता है, तो देखिए इस कंपनी के ऊपर ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाकर मैंने अपने प्लेलिस्ट के स्टॉक एनालिसिस वाले फोल्डर में डाला हुआ है, अगर आप देखना चाहें तो वहाँ जाकर देख सकते हैं। फिर भी थोड़ी सी जानकारी मैं इसके बारे में दे देता हूँ। pan india कंपनी का जो फ्यूचर है, देखिए फ्यूचर में कोई दिक्कत नहीं क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल ठीक है और अभी चूंकि शेयर प्राइस डाउन जा रहा है तो जो नए लोग इसमें शेयर बाई करना चाहते हैं तो वो बाई कर सकते हैं, उनके लिए अपॉर्चुनिटी है। लेकिन एक पेनी स्टॉक है तो पेनी स्टॉक में ज़्यादा रुपये कभी नहीं लगाना, उतना ही लगाना जितना आप भूल जाने के लिए तैयार। और वो लोग जो काफ़ी हाई प्राइस पर इस कंपनी के शेयर को बाई कर लिए और अभी रोना रो रहे हैं कि उन, उनको नुकसान हो रहा है, तो वो मेरे उस वीडियो को जो pan india पर मैंने बनाया उसको जाकर देख सकते हैं, समझ में आ जाएगा कि आगे क्या करना है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।